So welcome to Tech Dream Store guys. ये आज का बिल्ड आप देख सकते हैं जो कि हो रखा है, कितना स्लीक एंड मिनिमलिस्टिक सा आप देख सकते हो ये लग रहा है। बहुत ही एलिगेंट सा नीट लुकिंग सा केस NZXT की तरफ से H five ten flow white, और ये वाइट एंड ब्लैक मिक्स सा थोड़ा केस है। बहुत ही स्लीक इस बिल्ड को बना रहा है। इस बिल्ड की कीमत की बात करें ऑलमोस्ट डेढ़ लाख रुपए के आसपास, डिपेंडिंग ऑन द अवेलेबिलिटी। हो सकता है जब प्राइसेस अच्छे हों तो इससे काफी कम में आपको मिल जाए, बट अभी एक लाख चालीस हजार से लेकर डेढ़ लाख रुपए के बीच में depending on the current availability and pricing ये बिल्ड जो है रहने वाला है। कंपोनेंट्स की आइए जल्दी से बात कर लेते हैं क्या क्या इसमें यूज किए गए हैं। सबसे पहले बात करें प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज किया गया है इंटेल का core i seven twelve seven hundred K F. बहुत ही कमाल का प्रोसेसर है, इंटेल के लेटेस्ट ऑल्डर लेक आर्किटेक्चर पर बेस्ड है, हाइब्रिड आर्किटेक्चर के साथ में आता है। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस कोर्स और एफिशिएंट कोर्स दोनों ही मिल जाते हैं। एंड अगर आपको आज की डेट में कुछ भी करना है, gaming हो, स्ट्रीमिंग हो, प्रोडक्टिविटी हो, ट्रस्ट मी ये बहुत ही किलर प्रोसेसर है, मतलब मजा आ जाएगा आपको इसको यूज करने में। पर्सनली मैं खुद के PC Build में भी ये वाला जो प्रोसेसर है ना, ये अपने प्राइमरी रिग में मैं यूज करता हूँ और this is an amazing processor to be honest. इसके बाद में जैसा कि आपको पता है के सीरीज वाले प्रोसेसर जो है इंटेल इनके साथ में किसी तरह का स्टॉक कूलर जो है वो नहीं प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने यूज किया है कूलर मास्टर का master liquid M L two forty L V two R G B. R G B A I O liquid cooler है, देख सकते हैं आगे दो फैन है वन ट्वेंटी एम एम के आर जी बी फैंस, और कुछ इस तरह का इस कूलर का जो प्रोफाइल है वो आप देख सकते हैं। स्लीक सा लगता है, ये भी मिनिमलिस्टिक सा लगता है। एंड दिस विल इंश्योर कि जो आपका कोर आई सेवन है इसके टेम्परेचर्स जो हैं लोड पर भी डिसेंट रहे। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि शायद दो सौ चालीस एम एम कम है, बट मेरे भाई ऐसा नहीं है। मैंने अपनी वीडियो में इसको टेस्ट भी किया था। ऑलमोस्ट जो है आप जो टेम्परेचर्स की बात करें ऑन एन एवरेज 75 के नीचे थे, which is a really good temperature आज के टाइम के हिसाब से अच्छा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको यूज कर सकते हैं। इसके बाद में coming to the motherboard, we are using the Gigabyte Z six ninety U D D D R four based motherboard. Z six ninety chipset based motherboard है। D D R four memory जो है उसके साथ में आता है सपोर्ट के साथ में, तो आपको D D R four memory के साथ में आप अपने ऑल्डर लेक प्रोसेसर्स को इस मदरबोर्ड के साथ यूज कर सकते हैं। और मेमोरी हमने वही यूज की है, मैं आपको बता दूं, और उसकी आर जी बी मेमोरी यहाँ पर यूज की है। 4400 मेगाहर्ट्ज पर ये मॉड्यूल्स जो है क्लॉक्ड आते हैं। सिक्सटीन जी बी की किट है, आठ आठ जी बी के दो मॉड्यूल्स हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं। साथ में आर जी बी का टशन तो आपको देखने को मिल ही जाता है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। इस किट का हम लोगों ने यूज किया इस PC Build में। And plus talking about the storage, तो यहाँ पर गीगाबाइट की ही एनवीएमई का यूज किया गया है, वन टेराबाइट की एनवीएमई एसएसडी है। एंड इस पर ये गेम्स डालें, अपना ओएस डालें, सॉफ्टवेयर डालें, one terabyte is enough space इन सब चीजों के लिए, इजीली जो है काम अपना हो जाएगा। साथ में इनका मेजर जो काम है वो मतलब फिफ्टी फिफ्टी है, फिफ्टी परसेंट gaming भी है, फिफ्टी परसेंट वीडियो का भी काम है और अपना ग्राफिक्स का भी काम है, तो इस पर बखूबी जो है वो सभी चीजें हो जाएंगी। Now talking about the graphics card, तो यार देखो ग्राफिक्स कार्ड भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते थे, चाहते थे कि एक ही बार ऐसा लूं कि अगले कम से कम चार पांच साल तो मेरे जो है गुजर जाए आसानी से। तो यहाँ पर जोटैक गेमिंग की तरफ से उनका GeForce R T X thirty sixty twin Edge O C edition graphics card हम लोगों ने यूज किया है, जो कि इंश्योर करेगा कि इनको टेन एटी पी या टू के पर gaming करनी है, अच्छी सेटिंग्स पर अच्छे एफ पी एस के साथ कर पाए, किसी तरह की दिक्कत ना आए, एडिटिंग भी करनी है तो उसमें भी एक्सेलरेशन मिल जाए एंड, एंड जितना भी हमारा ऐसे टास्क है इजीली ये कार्ड जो है मैनेज कर लेगा। इसी का हम लोगों ने यूज किया है।
पावर सप्लाई की बात करें तो यहाँ पर हम लोगों ने डीप कूल की P M seven fifty D power supply use की है, जो कि इस कार्ड के लिए तो इनफ है ही, बट फ्यूचर में अगर इससे ऊपर भी बढ़ाते हैं कार्ड को तब भी वो इजीली जो है हैंडल कर लेगी उसका लोड, एंड 100% लोड पर भी इस सिस्टम में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। तो यही है आज का बिल्ड जो कि आप देख सकते हैं। आपको कैसा लगा ये PC Build मुझे कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताइएगा। और अगर आप भी अपने लिए बिल्ड करवाना चाहते हैं इसी तरह का कुछ कमाल का custom PC, make sure to contact us. Numbers जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दिए गए हैं। साथ ही साथ हमारी वेबसाइट पर भी कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए गए हैं, वहां से जाकर भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you.